नवस्कार आप देख रहे हैं, 24 की चौसर में हूँ आपके साथ अमिदगर शुकला हमारे साथ मौझूद है उत्रप्रदेश की पूरों मुख्यंतरे, अखले इशादों की पत्नी डिमपल यादो जी मैंपुरी से मौझूदा सांसद और इस बार प्रत्याशी भी निमपल जी कैसी तैयारी चल रही है चुनाओगी बढ़िया तैयारी चल रही है और लोग इस बार मैं समझती हूँ बहुत ही जागरुक होके वोट डालने जा रहे हैं और बहुत पॉजिटिव एफेक्स हैं यहां पर उमीद पुरी में पिछली बार हारजीत का अंतर तक्रीबन तीन लाख वोट का था इस बार उससे आगे जा रही हैं हमें सबजना हुआ कि हम चाहा रहे हैं कि इस बार हम आगे जाएं और जा भी रहे हैं लेकिन लगातार हम देख रहे हैं कि यहां पर लोग को धमकाया जा रहा है जो एक लोग तंत्रिक ले सबसे हानिकारत बात है और कहीं न कहीं यह भाजपा के जो मंत्री जी हैं और भाज इसी तरह दबाव की राजनिती पूरे प्रदेश में चलाना चाहते हैं लेकिन इस बार लोग जागरुक है क्योंकि आज हर वर्ग इन लोगों से परेशान है नाखुश है और वोट डालने जाएंगे वोटर्स को धमका रहे हैं आप यह कह रही हैं वोटर्स को भी धमका रहे हैं जी चलते चलते बात कर लेते हैं मैंनपुरी में मुद्दे स्थानिये हैं यह राश्ट्रे स्तर पर जो मुद्दे उठाये जा रहे हैं चुनाओ में चर्चा में हैं वो मुद्दे हैं अभी जिस तरीके से अचानक से मुस्लिम आरक्षण की बात होने लगी और कहा जा रहा है कि OBC और SCST का आरक्षण चीनकर मुसल्मानों को देना चाहते हैं के घर worlds और B RJP के रहे कि हम संतुष्णी करण की पॉल्टिक्स कर रहे है और विपख्ष्ण तुष्टी करण की पॉल्टिक्स में लोगों को ना उल जाए और जब ये आखरी जब चुनाव चल रहे होते हैं तब इस तरह की बाजचीत और भाषा शैली जो निकल के आती है तो ये सही माईनों में भाजपा के जो चदित्र है उसको दर्शाने का काम कर रही है लेकिन बार बार इसी शैली पर आप जो आ जाते हैं चुनाव के समय तो कभी अद्वेश्य है तो पूरा कर सकता है दस साल पर लेकिन मौजुदा सरकार बुरी तरह विपल रही है उनका आरोपे की जो विपक्ष का मैनिफेस्टो है कॉंग्रेज पार्टी का या फिर बाकी दलों का वो देश के इसलामी करण का मैनिफेस्टो है उसमें मुस्लिम कि आप अपने मैनिफेस्टो की बात करिए कि आपने मेनिफेस्टो में जो वादे करे थे वो पूरे खिरे या नहीं कर पाया इसी के साथ जो आपने कहा था कि आप लोगों को रोजगार दे देंगे युवाओं को और जाने कितनी बाते कही थी अच्छे दिन से लेके आज काम खड़े हैं मैं समझती दस साल का कारेकाल बहुत होता है लोग समझ चुके हैं किस तरह अच्छे दिन की बात करते करते इन लोगों ने थालियां बज़वाई इन लोगों ने हमारी मनिपूर की क्या हलत कर दीती वहां की महलाओं के साथ क्या हुआ था उसमें भी जब गर्वरनर साब ने कहा था कि आप एक क्राइए क्राइए एक साहत। तो यह सरकार की नाकामियां भी है हर प्रsal्ट पे चाहे इंटर्नल हो चाहे एक्सटरौनेल प्रंसों हर तरहों सरकार विपल रही है और खली मीडिया के माध्यम से अपने पचार पसार कर रही है जितनी बातें आप कह रही है कि आप पब्लिक तक यह बातें बिल्कुल वैसी पहुच पारी है या उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि हमेरे मेरे फैस्टो में 370 था हमने वो कर दिया राममंदिर था हमने वो कर दिया तीन तलाक के खिलाब कानून मनाना था हमने वो कर दिया मैं समझती हूँ आपने जो भी करा हो लेकिन आप लोग के living standard of living को नहीं बढ़ा पाए हैं आज लोग गरीब हैं आज लोग का रोजगार नहीं है आप राशन में भी आप चोड़ी कर रहे हैं आप वोट की लूट करते हैं आप चेर्मनी के चुनाव में लोग को जीतने नहीं देना चाहते हैं तो मैं समझते हैं पूरी तरह भष्टाचार में यह लीन सरकार को हटाने का यही सही मौका है और इसी के साथ लोग तंत्र और सविधान को बचाने का भी और लोग समझ चुके हैं लोग जागरो को चुके हैं मुझे पताया चुनाव की विस्तता है आखरी के दो तीन सवाल में जल दिल दिया आप सहर करूँगा अभी एक चर्चा यह चल रही है कि राहूल गांधी वापस अमेठी लोट सकते हैं उनको लोटना चाहिए मेठी मैं समझती हूँ वो कॉंग्रस पार्टी का निर्ने है और हमारा इंटेफेरेंस कॉंग्रस पार्टी में नहीं है एक चर्चा ये भी है कि M.A.T. जाने से पहले वो आयुध्या जा सकते हैं रामलला के दर्शन करने के लिए इस पर C.M. योगिया अधितिनाथ ने कहा कि देखिए अभी तक वो रामलला से दूरी बना हुए थे अब उनकी सियासी मजबूरी है कि उनके दर पर जा रहे हैं तो ये तो मैं कहूंगी कि बचपना है हमारे अधर्णिय मुख्यमंत्री जी का को इस तरह की बाते कर रहे हैं कि कोई भी जा सकता है और किसी भी समय जा सकते हैं आप वक्त को क्यों देख रहे हैं अब अपना तो देखते हैं कि जब आप अपने ये जो भटकाने वाले चीज़े लेके आते हैं चुनाफ दोर में चुनाफ के समय जब भटकाने वाले राजनिती लेके जा आते हैं जो अपने ये पोटली से चीज़े निकालते हैं तो मैं समझते हैं जिसको लोक तंत्र है कोई भी कहीं बहीं जा सकता है आप कोई होते ही निये रोकने वाले। अगर उनका इच्छा है अगर उनका मन यह और जाएंगे। लेकिन अभी तक डिंपल जी देखने को यही मिला है कि विपक्ष के जातर नेताओं ने आयुद्ध्या से या रामलला से दूरी बनाए रखी है, क्या कारण है उसके पीछे? मैं यह कहना चाहूंगी, यह मीडिया और भाज़वा के लोग जो गटबंदन है, इसके माध्यम से इस तरह के प्रचार कर रहे हैं, और मैं नहीं समझती हूँ कि भगवान को कभी भी राजनिती में लाना चाहिए, क्योंकि जो यह फेत होता है, यह हमारा परसनल माटर है, और हमको इसको लोग को दर्शाने की दिखाने की जरूरत नहीं है, राजनीत में धर्म होना चाहिए, धर्म की राजनीती नहीं होनी चाहिए, यह आप कह रही है, अभी सैम पितरोदा का दो चार दिन पहले एक बयान सामने आज़ पर खूब बवाल हुआ, सैम पितरोदा लगबग एक लाख रुपे महलाओं को पेंशन देंगे हम लोग जब सरकार में आएंगे और इसी के साथ जो यह आपकी जो स्कीम है जो आपने चलाई है जो अगनी वीर योजना है जिसने पूरे हमारे फॉर्च का और हमारे पूरे देश का कही न कहीं नुकसान किया है कहीं कहीं पूरे देश को नीचा दिखाने का जो काम किया है अगर सरकार आती है तो सबसे पहले अगनी वीर योजना को बंद कराया जाएगा जिकने भी रिक पद है इन्हें भरा जाएगा और जो पुलिस की भरतिया निकल रही है और पुलिस के साथ जो भी सेंट्रल में जो भर निकालेंगे तो मैं समझती हूं डिस्बैलेंस होगा पहले दो चरण की चुनाओ के बाद आपको लगता है कि असल मुद्दों से चुनाओ भटक गया है अब हिंदू-Muslim के बात होने लगी है लोग 10 साल में मैं समझती हूं जान भी गए है फरक भी लिया है और समझ भी अग्योड़ है इसमें हमारे पिछ्षडें कुझे वार्ण अच्छा रहे लोगता ही ज titra यहां लोग एक्स Necky Cum कि अपने thought process को लोग के तक पहुचाने में तो मैं समझती हूं लोग समझ चुके हैं और इस तरह की राजनीती का और जो नकारात्मत राजनीती है कही ना कहीं उसका इस बार लोग विरोध करेंगे विरोध कर रहे हैं जैसे हमने पहले और दूसरे चुनाव में देखा है और मेरा आपसे वादा आखरी दो सवाल एक तो यह कि एकारोप लग रहा है कि समाजवादी पार्टी टिकटों को लेकर कंफ्यूज है बार बार प्रत्याशी बदले जा रहे भी अखिलेश जी ने कन्नाव से नॉमिनेशन कर दिया वह प्रचार भी कर रहे है कि समाजवादी प पार कार बना पाएगा परिवार में सब का सपोर्ट सबका अशिरवाद मिल रहा है सारे बड़े बुज़र्गों का सबभाट सब देसे नितर्म प्याविर्जन का सैसे इस सब दधार के नियुक्ट आपकी जावों पीदृत का रहें को भी को प्रस्द्स आपको ग्राउन में वर्क हाट तो करना ही पड़ेगा and I think so कि सब क्योंकि हम गाउं गाउं जातर सब बच्चे इंप्रेस्टेड रहते हैं पॉलिटेक्स में उनको होना भी चीए क्यों ना हो क्योंकि आप कॉलिटेक्स में इंप्रेस्टेड रहेंगे तब ही आप जागरोप रहेंगे तो मैं समझती हूं अच्छी बात है कि बच्चे जा रहें अनुभव ले रहे हैं तैंक यू डिमपल जी हमसे बाच्चीत करने के लिए